चलिए बनाते हैं सूपर सॉपर फलपी सूपर स्पॉंजी डोरा केक इसको आप पांच मिनिट में बना कर बच्चों को लंच बॉक्स में पैक करके दे सकते हैं बच्चे आपके सारा लंच बॉक्स चट करके आएंगे ये मेरी गारंटी है तो चलिए फटापट से बिना देर के हुए डोरे मोन के फेवरेट डोरा केक को बना ले दे हैं डोरा केक बनाने के लिए सबसे पहले एक बावल में डाली है मैंने लगभग 5 चमच की करीब मैंदा सात ही सात इसमें 2 चमच पिसी हुई चीनी डाली और अब डाल रही हूं मैं 2 चमच कंडेसि मिल्क दोनों चीज़े ही मैंने मीठी इस्तिमाल किये हैं पर कम-कम क्वांटिटी में किये हैं डाल दिया थोड़ा सा वैनिला एसेंस दो चम्मच शोदे देसी घी आप चाहे तो घी की जगर तेल और बटर भी डाल सकते हैं पर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो तेल आप एवाइड ही क करूँगी बेकिंग पाउडर से जो डोरा केक हैं फलपी बनते हैं और टेक्चर भी एकदम परफेक्ट आता है बैटर बन गया है चलिए फटापट से इसको बनाते हैं यहां पर डोरा केक बनाते समय चीज़ का ध्यान रखें कि आप नॉन स्टिक तवे का ही इस्तिमाल करे और तभे पे पहले हलका सा घी डाल कर अच्छे से इसको ग्रीज कर ले और फ्लेम एकदम लो रखें लो फ्लेम पे इसको बनाएं एक चमच बैटर को तभे पे फिला दें और कवर करके एक मिनट तक सिखने के लिए छोड़ दें एक मिनट बात देखिए कितने अच्छे से जाली आ गई है नीचे से कलर भी बहुत बहुत प्यारा आ गया है अब मैं इसको पलट लेती हूं और एक मिनट तक दूसरी तरफ भी सेख लेती हूं बहुत ही जादा बढ़िया डोरा केक बनके तयार हुआ है देखिए दोनों तरफ से अच्छे से सेख गया है तो बस मैं ऐसे ही और सारे डोरा केक बनाके रख लेती हूं आप इन को रात में बनाकर सुबह बच्चो को पैक करके भी दे सकते हैं आपकी मर्जी जैसे आपको बनाना है वैसे बना सकते हैं ये दिखिए चार चममच मैंडे में कितने सारे डोरा केक बन गये है बहुत ही ज़्यादा एकदम स्पॉंजी है टेक्शर भी एकदम परफेक्ट है अब इसके बीचो बीच लगा लेते हैं चॉकलेट स्प्रेड आप किसी भी अच्छी कंपनी के चॉकलेट स्प्रेड का इस्तिमाल कर सकते हैं स्प्रेड लगाने के बाद दूसरे केक से इसको कवर कर देंगे ये लोजी बन गया यहाँ पा डोरा केक लग रहा है बहुत ही ज़्यादा बढ़ी आईए अब मैं इसके करूंगी दो बराबर बराबर भाग आप चाहे तो चार पीस करके भी रख सकते हैं अगर आपके बच् लगा तो वो भी मुझे करके बताना तब तक लिए बाए बाए बाए